हेलो दोस्तों मेरा नाम है रीव आप देखें टेक के रीव चलिए शुरू करते हैं अगर शुरू करने से पहले अगर आप में चाले में नए हैं तो प्रीज सब्सक्राइब करिए बेल एकन दबाइए ओल करिए ताकि मेरी हर लेटिस वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मि सब्सक्राइब कर दिया था और ट्रिमर प्लस और ट्रिमर का और आज हम करने वाले हैं तो दोस्तों की स्पेस्ट की करें तो यह आपको हेर की कर सकता है अंडर 55 डिग्री सेल्सियस सेफटी है इसका थर्म प्रोटेक्शन देगी इंसलेशन के साथ तागे ज्यादा हीट होन और जादा करेंट करेंट भी ना लगे आपको और जादा हीट भी ना है 400 वाट फास्ट और एफिशेंट रहेंगे मालब चौड़ी ज्यादा लगी लेकिन हैडर काफी अच्छी क्वाइटी अब इसके और आग इस पेक्स होता हम होता आप भी खुछ हो जाएगे और इसके नहीं कंट्रोल कर सकते हैं और इसकी जो फैन की आर्पिया में नाइंटीन थाउगंड आर्पिया में फैन की और जो है ड्राय वह एक एडवांस टेक्नोजी के साथ आजा जोगी नेगेटिव आयंस टेक्नोजी नहीं दे रहा की है और ट्विंटी मिलियन सेंटिमेटर सब्सक्ंड div सब्सक्द करने की चीज़ता जिर्शी प्रीट चीश्फार उट्विंटीन प्राइब कर दो और फुल बेंट स्पीड में वाल काफी तेजी से स्केंडर से हमाँ आएगी बाल के डबाएंगे ना यहां वाल हो चला दी फुल स्पीड वज़ेंगे और कोई टैंशन निंग अब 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 यहां और अब जाया को काफी आराम से पकड़ पाएंगे जार आपको दिक्कत नियुकर यूज़े उसके ने में और यहां को सिर्फ यह कंदर आप्चन देखना मिलता है वाइट कदर में जादर इसी कदर में आते हैं तो कदर भी अच्छा है और मेड़ वी जीरो फ्लेम रेजिस्टेंट अब यह फ्लेम रेजिस्टेंट भी है और मैं शुरू नतास करना इंसुलेशन भी आपको मिलती है प्लेस पीची हाई ग्रेट मैडियल्स विद एक्सिलेंट थर्मल इंसुलेशन इंसुलेशन आप बता चुका हूं पहली ट्रिपल यह प्रोटेक्टिव मैश प्रिमिंट है फ्लेटिंग कोड मलब बालब आगना लगे तो तीन प्रोटेक्शन देर रखिए इसके अंदर औ 242 40 hours UV NT aging test 70 cm 70 cm फटक हो गिया ठीक है 70 cm यहां इतनी है टोगी फॉलिंट थेस्ट 50 degrees celsius to 3 degrees celsius high temperature test plus 3 degrees celsius high and low temperature test करने के बाद है और आपके पाद ही सारे टेस्ट होने के बाद ही यह प्रेपेर्ड आपको मिलेगा जो कि मुले काफी अच्छा प्रोटेक्ट लगा यह इस बात के साफ़ से और जल्दी से सारे specs और मेंन स्टेक्स को हम रिपीट करें तो यह प्रोड़क्ट का पूरा नहीं में है रियल मी कोई परिशानी नहीं होगी और रियल मी का है काफी अच्छा है साइस की बाद करें तो 171-76-251 mm का मिलता है विद कंसेंट्रेटर 128-76-251 mm का मिलता है विदाउट कंसेंट्रेटर पावर केवल की बात करें तो 1.8 मीटर के लिएं के साथ इसके पावर के बिलाती है टू से यहां कोई काम कर रहा है बाल है इदर सुका रहे है थोड़ा सौके डूर है तो परिशानी हो जाती है फैर लेकिन 1.8 मीटर से दूसरी कंपनिस को काबले काफी अच्छी लेंग दे रहती है विद स्पीड की बात करें तो सॉफ्ट और पावर दोनों मिलेगा यह भी आप दो दोस्तों यह करें प्रिया ड्रायर तो काफी अच्छा यूशुल प्रोड्ट है उनके लिए जो सेलन उसमें काम करते हैं या जिनको अपने यह काफी अच्छा प्रोड़क्त है और इसकी हम प्रेसिंग के बात करें तो इसके डाइक को क्ट हैं नहीं कि टृमर्स हैं उस आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों यह था रियर्मिक हेड़ार आपको हेड़ार कहले लगा आप मुझे कमेट करके बता सकते हैं और अब तक हमारे चाहिए सब्सक्राइब करें तो प्लीज सब्सक्राइब करें बेल लाक दबाएं और करें ताकि मेरी हल रेटिस वीडिय आपको मिल जाता है यह वीडियो अप्लोड करूं तो यह थी आची वीडियो शेयर दो करें वीडियो को परन्ताइब लाइक करेंगा कमेट में बताएब कैसे लगया आपको वीडियो थेंक्यू फर वाचिंग